हेलो गाइज, तो आज हम स्टडी करने वाले हैं the Indian contract act 1872 के अंदर सेक्शन नंबर जो है हमारा 64, जिसके अंदर डिफाइन किया गया है consequences of rescission of a voidable contract. अब यहाँ पर हमें बात करनी है कि सेक्शन नंबर 64 के अंदर जो contract act की डेफिनेशन दी गई है वह कैसा कॉन्ट्रैक्ट है। Contract which need not be performed, वह एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट है जिस कॉन्ट्रैक्ट की हमें परफॉर्मेंस यानी जिसकी जो सुविधा यहाँ पर बनाई गई है उसको पूर्ण करने की जरूरत नहीं है। अब यह जानना हमारा जरूरी है कि उस कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करने की जरूरत क्यों नहीं है, ऐसा क्या है इस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर, क्या है इस कॉन्ट्रैक्ट की डेफिनेशन के अंदर कि इस कॉन्ट्रैक्ट को बिना पूरा किए हुए भी हम इस कॉन्ट्रैक्ट की लायबिलिटी से मुक्त हो जाएंगे या फिर रिलीज हो जाएंगे या डिस्चार्ज हो जाएंगे। ठीक है, तो सेक्शन नंबर जो 64 है उसके अंदर एक वर्ड दिया गया है जिस वर्ड का हमें पता होना चाहिए और वो वर्ड है voidable contract. Voidable contract की डेफिनेशन को आपको पता होना चाहिए। अगर आपको यह नहीं पता होगा कि voidable contract कैसा होता है, उसकी डेफिनेशन क्या है, तो आप कैसे सेक्शन नंबर 64 को समझ पाओगे। तो इससे पहले हम सेक्शन नंबर 64 की डेफिनेशन को स्टडी करें। सेक्शन नंबर 2 क्लोज आई के अंदर हम स्टडी करते हैं voidable contract की definition. An agreement which is enforceable by law at the option of one or more of the parties. An agreement, एक एग्रीमेंट बना लिया गया है which is enforceable by law, जो कि एनफोर्सेबल बाय law हो, यानी यहाँ पर जो एग्रीमेंट बनाया गया है वह एनफोर्सेबल यानी उसे पूर्ण करवाया जा सकता है, ठीक है, कानून के द्वारा, या फिर हम बोल सकते हैं कि वह एक वैलिड एग्रीमेंट है। At the option of one or more parties, option of one or more parties. अब यह क्यों डिफाइन किया गया, क्योंकि जब भी कोई एग्रीमेंट बनता है तो वह एक पार्टी या फिर जो दो पार्टी मिलकर बना सकती है किसी अन्य पार्टी के साथ, तो यहाँ पर वन और मोर पार्टीज के बारे में डिफाइन किया गया है। But not at the option of the other or others, यानी जो अपोजिट पार्टी होगी उनके ऑप्शन पर जो वह एग्रीमेंट बना है वह क्या हो, वह जो एग्रीमेंट है वह इलीगल हो या फिर उसके अंदर वह अनड्यू इन्फ्लुएंस के द्वारा बनाया गया हो, जिसकी डेफिनेशन को हमने सेक्शन नंबर 16 के अंदर स्टडी किया था कि अनड्यू इन्फ्लुएंस कहाँ होता है, जहां पर एक पार्टी अपनी पोजीशन का फायदा उठा के एक एग्रीमेंट बना लेती है। तो वहां पर इस तरीके से कोई एग्रीमेंट अगर बनाया गया है तो उस केसेस के अंदर इस तरह की सिचुएशन अराइज होती है और वहां पर हमारा जो कॉन्ट्रैक्ट है वह क्या हो जाता है, voidable contract हो जाता है। सेक्शन नंबर 19 के अंदर भी डिफाइन किया गया है वॉइडेबिलिटी ऑफ ए कॉन्ट्रैक्ट। ठीक है, तो आगे देखते हैं सेक्शन नंबर 2 क्लोज आई की डेफिनेशन के अंदर।
Not at the option of the other or others is a voidable contract. अब आपको समझ में आ गया होगा जहां पर एक पार्टी तो क्या कर रही है, उस कॉन्ट्रैक्ट, उस एग्रीमेंट को एनफोर्स करवाना चाहती है, लेकिन जो सेकंड पार्टी है वह उस एग्रीमेंट से डिनाई कर रही है कि यह जो एग्रीमेंट हुआ था यह हमारी पूर्ण कंसेंट से नहीं हुआ था या फिर अनड्यू इन्फ्लुएंस से हुआ था या फिर किसी अन्य तरीके से इस एग्रीमेंट को करवाया गया था, तो वह होता है हमारा एक voidable contract. अब आते हैं हम सेक्शन नंबर 64 की डेफिनेशन के ऊपर। सेक्शन नंबर 64 के अंदर क्या बोला गया है कि अगर जहां पर कॉन्ट्रैक्ट हमारा क्या हो, वॉइडेबल हो, वहां पर क्या परिणाम हो गए अगर आप उस कॉन्ट्रैक्ट को क्या कर दो, रिवोक कर दो या फिर कैंसिल कर दो। रिसेशन का मतलब होता है रिवोक करना या फिर कैंसिल करना या फिर रिसाइन करना, ठीक है। तो तीनों का मीनिंग सेम ही होता है। तो यहाँ पर अब जब एक कॉन्ट्रैक्ट को रिवोक कर दिया जाए और उसकी परफॉर्मेंस ना की जाए, जो कि एक voidable contract है according to the definition of section number 64, ठीक है, तो वहां पर क्या जो पार्टी, जो हमारी एक पार्टी होगी जो परफॉर्म नहीं करेगी अपना पार्ट, क्या उसकी लाइबिलिटी अराइज होगी कि वह उस कॉन्ट्रैक्ट की परफॉर्मेंस करे, ठीक है। तो यहाँ पर सेक्शन नंबर जो 64 है उसकी डेफिनेशन हम स्टडी करते हैं, तो उसके अंदर डिफाइन किया गया है when a person at whose option a contract is voidable rescind it. When a person, जब एक व्यक्ति के आधार पर, यानी जो एक पार्टी है मान लीजिए ए, उसके आधार पर वह जो कॉन्ट्रैक्ट बनाया गया है वह वॉइडेबल है और वह उस कॉन्ट्रैक्ट को क्या करता है, कैंसिल करता है या फिर उसे रिवोक करता है, तोड़ देता है, उसकी परफॉर्मेंस नहीं करता है। The other party thereto need not perform any promise therein contained in which he is the promiser. वहां पर जब जो दूसरी पार्टी होती है यानी बी है जो हमारा, वह उस कॉन्ट्रैक्ट की परफॉर्मेंस करने के लिए बाध्य नहीं रहता है, उसकी कोई भी जिम्मेदारी नहीं रहती है कि वह उस कॉन्ट्रैक्ट की परफॉर्मेंस करे, ठीक है, चाहे वह हमारा, हम उसे बोल सकते हैं प्रोमिसर भी हो। The party rescinding a voidable contract shall if he had received any benefit thereunder from another party to such contract. अब यहाँ पर बात यह आती है कि जब हमने कॉन्ट्रैक्ट किया था तो वहां पर कुछ ना कुछ दोनों पार्टीज के बीच में कंसिडरेशन भी हुई होगी। अगर कंसिडरेशन हुई है, एक पार्टी ने कुछ कंसिडरेशन दी है कुछ, या फिर पैसे के लेन देन के लिए कोई कॉन्ट्रैक्ट हुआ है या किसी प्रॉपर्टी को लेकर कोई कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, तब वहां पर जो भी पार्ट एक पार्टी ने परफॉर्म किया है तो वह जो बेनिफिट जिस पार्टी ने लिया है वह बेनिफिट रिटर्न करेगा किसको, जिससे उसने लिया था उसको वापस करेगा। यानी अगर किसी एक पार्टी थी ए और दूसरी पार्टी थी बी, ए ने फाइव थाउजेंड रुपीज कंसिडरेशन बी को दिए थे, तो बी ने क्या कर लिया, बेनिफिट ले लिया, लेकिन at the option of rescind, rescinding the said contract according to section number 64, वो बेनिफिट क्या होगा, जो बी है हमारा वह रिटर्न करेगा, यानी फाइव थाउजेंड रुपीज किसको वापस करेगा, ए को वापस करेगा। आग-, आगे वाली लाइन है जो उसके अंदर लिखा गया है, restore such benefit so far as may be to the person from it was received, यानी जिस व्यक्ति से उसने वह बेनिफिट लिया था, जो हमारा ए था, बी ने उससे बेनिफिट लिया था, तो वह बी जो हमारा होगा ए को रिटर्न कर देगा उसके फाइव थाउजेंड रुपीज। ठीक है, I hope section number 64 आपको कंप्लीट समझ में आ गया होगा। तो मैं आशा करता हूं अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you.